2024 के बोर्ड एग्जाम्स में अपीयर होने वाले स्टूडेंट्स इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आप लोगों के लिए ये वीडियो बहुत ही फायदेमंद होने वाले हैं। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप लोग जो एसएसटी का प्रैक्टिकल होता है कैसे बनाइएगा, किस तरह से आप लोग एसएसटी के प्रैक्टिकल लिखिएगा कि आप लोगों को फुल में फुल यानी कि पूरे 20 में 20 मार्क्स मिल सके। 2024 में क्या-क्या नया नियम बना है और इसमें क्या-क्या परिवर्तन किए गए हैं, इन सारी चीज़ों को हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं और आपको कितने मैप बनाना है, ओके। तो इन सारी चीज़ों को हम डिस्कस करने वाले हैं। वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अपने दोस्तों को वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और वैसे फ्रेंड्स जो मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि इसी तरह के वीडियो का अपडेट और बोर्ड एग्जाम्स के सभी सब्जेक्ट के वायरल क्वेश्चन का अपडेट सबसे पहले और सबसे जल्दी आपका अपना यूट्यूब चैनल education master पर मिलता रहे। तो चलिए डिस्कस करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये नोटबुक है, सबसे पहले इसी को हम समझते हैं कैसे आप लोगों को फिल करना है। तो जैसे इसको ओपन कीजिए, आप लोग इसको ओपन कीजिएगा तो यहाँ पे प्रमाण पत्र दिया गया है। यहाँ पे आप लोग अपना विद्यालय का नाम भर दीजिएगा। उसके बाद प्रमाणित किया जाता है कि अगर आप छात्र हैं तो इसको काट दीजिएगा, छात्र अपना नाम लिख दीजिएगा, और छात्रा हैं तो छात्र को काट दीजिएगा और अपना यहाँ पे नाम लिख दीजिएगा। उसके बाद आपका वर्ग जो है क्लास है, वर्ग दसम या टेंथ लिख सकते हैं। सेक्शन आपका ए बी सी जो भी हो। आप यहाँ पे देख रहे हैं कि जो वार्षिक परीक्षा तो पूरा को काट देना है, आप एनुअल एग्जाम में अपीयर हो रहे हैं इसलिए वार्षिक यहाँ पे छोड़ देना है, ओके। और परीक्षा आप 2024 में सम्मिलित हो रहे हैं तो 2024 लिख दीजिएगा। और रोल कोड जो बिहार विद्यालय परीक्षा समिति द्वारा एडमिट कार्ड आएगी तो वहाँ पे उसमें जो रोल कोड दिया हुआ रहेगा तो यहाँ पे पुट कर देना है और उसमें भी आपका रोल नंबर रहेगा तो यहाँ पे आपको भर देना है। उसके बाद फ्रेंड्स ये जो दिया हुआ है कॉलम, ये कॉलम को आपको खाली छोड़ देना है, ये टीचर फिल कर देंगे। और यहाँ पे अध्यापक का साइन हो जाएगा और यहाँ पे प्रिंसिपल सर का साइन हो जाएगा। और जिस डेट में आप जमा कीजिएगा यहाँ पे उसका डेट पुट कर दीजिएगा, जिस तारीख को आपको जमा करना है, ओके। तो चलिए नेक्स्ट पेज को अब हम समझ लेते हैं। नेक्स्ट पेज भी उसी तरह से दिया गया है, प्रमाण पत्र आपको क्या करना है, फिल कर देना है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम एसएसटी के प्रैक्टिकल को समझते हैं कि किस तरह से लिखना है। आपको इसमें भी 20 मार्क्स मिलने वाले हैं। तो फ्रेंड्स जैसे ही आप पेज को पलटिएगा तो इसके अंदर नोटबुक के अंदर आपको बुक मिलता है। अब यहाँ पे ये चीज़ को आप अच्छे से समझिएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये आपका जो कॉलम दिया गया है क्रम संख्या 1 से 10 दिया गया है, तो इसमें क्या करना है, 10 निरक्षरों की सूची तैयार करना है। मतलब वैसे व्यक्ति का नाम लिखना है जो 35-40 वर्ष के ऊपर हो गए हैं और आपको 60-40 के रेशियो में लिखना है। मतलब 10 है तो आपके 6 पुरुष के नाम लिखना है और 4 महिलाओं का नाम लिखना है, तो उनका यहाँ पे नाम लिख देना है। लिंग अगर पुरुष हैं तो पुल्लिंग लिख देना है, उम्र उनका लिख देना है 35-40। के बाद पता, पता में आप लिख दीजिएगा, ग्राम लिख दीजिएगा और पोस्ट थाना। उसके बाद उपलब्धि आपको कुछ नहीं करना है, छोड़ देना है। उसी तरह से दूसरा पुरुष का नाम लिखेंगे या महिला का नाम लिखेंगे, पुरुष महिला। और इस बात का हमेशा याद रखिएगा कि जो भी कास्ट होंगे वो अलग-अलग कास्ट के होने चाहिए, एक ही कास्ट के नहीं होने चाहिए, ओके। तो इस चीज़ को हमेशा याद रखिएगा। और कम से कम छः, पाँच या छः आप पुरुष लिख लीजिएगा और 4 कम से कम महिला का नाम यहाँ पे लिख दीजिएगा। उसके बाद उनका उम्र, उम्र हमेशा याद रखिएगा चालीस से ऊपर, पैंतीस चालीस से ऊपर होना चाहिए, ओके, क्योंकि दस निरक्षरों की सूची तैयार कर फ्रेंड्स यहाँ पे हस्ताक्षर प्रेरक या मुखिया, आपके जो पंचायत के मुखिया होंगे यहाँ पे आपके साइन कर देंगे, ओके।
उसके बाद रहे हैं।
अब नेक्स्ट पेज को हम पलटते हैं तो देखते हैं कि इंडेक्स उसी तरह से दिया गया है। तो इंडेक्स में भी क्या करेंगे, जो आप जितना प्रैक्टिकल लिखेगा सीरियल नंबर दे दीजिएगा वन टू थ्री और नेम ऑफ द एक्सपेरिमेंट, मतलब नेम ऑफ द एक्सपेरिमेंट में आपको क्या करना है, देखिए इस तरह से आप पेज को पलटिएगा तो नेम ऑफ द एक्सपेरिमेंट में परियोजना का जो नाम दिया गया है ये चीज़ को आपको क्या करना है, यहाँ पे कॉपी कर देना है। परियोजना का नाम आपका ये चीज़ दिया गया है कि राष्ट्रवाद के कारण यूरोप के मानचित्र में बदलाव, तो ये चीज़ को आपको यहाँ पे पुट कर देना है। और जिस डेट में लिखेगा प्रैक्टिकल यहाँ पे डेट, पेज नंबर भी आपको पुट कर देना है। तो फ्रेंड्स पेज नंबर को हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ पे आपका दिया गया है पेज नंबर, हम यहाँ पे वन से शुरू कर देंगे, जीरो वन। अगर यहाँ पे पेज नंबर वन हो जाती है तो पेज नंबर यहाँ पे क्या ये हो जाएगा आपका टू, ये हो जाएगा यहाँ पे थ्री। तो इस तरह से हम ऐसे करके पेज नंबर हम पुट कर देंगे। अब समझते हैं कि प्रैक्टिकल कितना लिखना है, कौन कौन सा लिखना है। तो फ्रेंड्स जैसा कि हम देख रहे हैं कि इतिहास, इतिहास से देखिए यहाँ पे दिया गया है प्रैक्टिकल आपका दिया गया है, तो बहुत ही छोटा छोटा प्रैक्टिकल है। तो इतिहास से आपको क्या करना है, मिनिमम तीन प्रैक्टिकल लिख लेना है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, उसी तरह से ब्लैक पेन से हेडिंग दे देंगे, यहाँ पे ये चीज़ लिखेंगे परियोजना का नाम, तो ब्लैक पेन से इसको लिखेंगे, डार्क जो चीज़ दिया गया है वर्ड लिखा गया है डार्क, इसको हम ब्लैक पेन से लिखेंगे। उसके बाद एक लाइन छोड़ के हम ब्लू पेन से लिखेंगे राष्ट्रवाद के कारण यूरोप के मानचित्र में बदलाव। उसके बाद दो लाइन हम गैप कर देंगे और उसके बाद फिर क्या करेंगे, परियोजना का कार्यान्वयन दिया गया है तो ये चीज़ को हम ब्लैक से यहाँ पे हम लिखेंगे और बाकी का ये जो दिया गया है डायग्राम हम बना लेंगे और इसको हम ब्लू पेन से लिख देंगे। फ्रेंड्स देख रहे हैं कि इतिहास में ये जो प्रैक्टिकल दिया गया है आपके कुल नौ प्रैक्टिकल हो गए हैं, दस प्रैक्टिकल। तो ये ज़रूरी नहीं कि दस से बनाना है, क्योंकि आपके चार पाँच सब्जेक्ट है, सभी में से तीन तीन आप बनाइएगा तो ऐसे पंद्रह हो जाएंगे। तो चार ही सब्जेक्ट से बनाना है आपको, चार तीन बारह, दस बारह आपको मिनिमम बना लेना है। तो हम कहेंगे कि इतिहास में से आप तीन बना लीजिएगा और तीन आपको देखिए यहाँ से स्टार्ट हो गया आपका भूगोल, तो भूगोल से भी आपका क्या करना है, आपको तीन प्रैक्टिकल लिख लेना है यहाँ पे। और एक चीज़ का हमेशा याद रखिएगा कि भूगोल से जो प्रैक्टिकल लिखेगा तो कम से कम एक मैप वाला प्रैक्टिकल जरूर होना चाहिए, आपके मार्क्स में कमी नहीं आती, हमेशा फुल में फुल मार्क्स मिलते हैं। मैप वाला आप जो है प्रैक्टिकल जरूर बना लीजिएगा। तरह से फ्रेंड्स अर्थशास्त्र में भी मिनिमम आपको दो लिख लेना है, दो तीन लिख सकते हैं, ओके। तो कुल मिलाकर आपको क्या करना है, इस तरह से आपको प्रैक्टिकल लिख लेना है। कि हम देख रहे हैं कि आपका जो इंडेक्स दिया गया है, इंडेक्स में आपके टोटल कॉलम छः सात हैं, तो आप मिनिमम दो दो सब सब्जेक्ट से लिख लीजिएगा, ओके। तो जो सात है देखिए यहाँ पे आपका column already one two three four five six seven, तो आप हिस्ट्री से दो, ज्योग्राफी इकोनॉमिक्स से भी लिख सकते हैं।
से।
तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको ये पूरा एक प्रैक्टिकल लिख लेना है, यहाँ पे फिल कर। फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, हमारी आज की क्लास अच्छी लगी तो प्लीज़ एक लाइक कर दें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब। इसी तरह की वीडियो का अपडेट और बोर्ड एग्जाम्स के सभी सब्जेक्ट के वायरल क्वेश्चन का अपडेट सबसे पहले और सबसे जल्दी आपका अपना यूट्यूब चैनल education master पर मिलता रहे। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद।